हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज मैं आपको समझाऊंगा Homogeneous Differential Equation, इन्हें सॉल्व कैसे किया जाता है और एक ही प्रॉब्लम में ये पूरा का पूरा टॉपिक मैं आपको अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करूंगा। अब टॉपिक जो इस differential equation का जो सॉल्यूशन है उसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम ये समझ लें कि जो होमोजीनियस फंक्शन है वो क्या होते हैं। अब मान लीजिए कि हमारे पास एक फंक्शन है जो कि x और y दोनों वेरिएबल का फंक्शन है और अगर ये फंक्शन होमोजीनियस है उस कंडीशन में जब इस फंक्शन में आप x को लेमडा x से रिप्लेस करें और y को लेमडा y से रिप्लेस करें तो इस फंक्शन को इस तरह से लिखा जाए तो ये जो फंक्शन है वो क्या कहलाएगा, होमोजीनियस फंक्शन। और ये जो लेमडा की जो पावर होगी वो इस होमोजीनियस फंक्शन की क्या कहलाएगी, डिग्री कहलाएगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम एक फंक्शन कंसीडर करते हैं f of x comma y equals to three x minus two y. अब यहां पर x को लेमडा x से रिप्लेस करें और y को लेमडा y से रिप्लेस करें तो हमें मिलेगा three lambda x minus two lambda y. Lambda अगर हम कॉमन ले लें तो अंदर बचेगा three x minus two y और three x minus two y क्या है, ये original function f of x y, तो इसे lambda f of x y हम लिख सकते हैं। तो ये जो फंक्शन है वो क्या हुआ, एक होमोजेनियस फंक्शन हुआ और इसकी जो डिग्री है वो बराबर है वन के। एक और हम एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास एक और फंक्शन है जी एक्स, जो कि एक्स और वाई वेरिएबल में फंक्शन है और ये फंक्शन इस तरह से डिफाइंड है एक्स बाय वाई। अब चेक करते हैं कि ये भी एक होमोजेनियस फंक्शन है या नहीं। तो x को रिप्लेस कर दें हम लेमडा x से, y को रिप्लेस कर देंगे लेमडा y से, यहाँ पर भी लेमडा x और लेमडा y ये हमने लिख दिया। लेमडा लेमडा कैंसिल हो जाएगा तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, sine of x by y. अब इसे भी हम होमोजेनियस फंक्शन कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हम इसे ऐसा लिख सकते हैं लेमडा की power zero into sine of x by y, तो ये लेमडा की power zero g of x y इस फॉर्म में आ गया है। तो ये भी क्या हुआ, एक होमोजेनियस फंक्शन और इसकी जो डिग्री है वो बराबर होगी जीरो के।
चलिए, ये तो हो गया कि फंक्शन को होमोजीनियस कैसे प्रूफ किया जाए। अब ऐसा फंक्शन लेते हैं जो होमोजीनियस नहीं है, तो हमें थोड़ा सा समझ में आएगा कि कौन से ऐसे फंक्शन है जो होमोजीनियस नहीं होंगे। सो, यहाँ फंक्शन लिया h of x comma y, x और y में ये फंक्शन है और फंक्शन है sine x plus cos x. अब चेक करते हैं कि ये होमोजीनियस फंक्शन है या नहीं। तो x को रिप्रेजेंट का रिप्लेस करा लेमडा x से, y को रिप्रेजेंट करा लेमडा y से, तो हमें यहाँ पर मिलेगा sine of lambda x plus cos of, एक छोटी सी गलती है, इसको y कर लीजिए, है ना, y करेंगे तभी ये x और y में फंक्शन होगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, लेमडा y। अब लेमडा जो है उसको हम इन दोनों में से कॉमन भी बाहर नहीं निकाल सकते और इस फंक्शन को इस फॉर्म में भी नहीं लिखा जा सकता, इस फॉर्म में इसे हम नहीं लिख सकते। तो ये जो फंक्शन है ये होमोजीनियस फंक्शन नहीं है। अब होमोजीनियस फंक्शन का फायदा क्या होता है और क्यों Homogeneous Differential Equation को आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, वो डिस्कस करते हैं। जैसे ये फंक्शन है f of x y equals to x square plus two x y, फटाफट चेक कर लेते हैं ये होमोजीनियस फंक्शन है या नहीं। तो जब x की जगह लेमडा x पुट करेंगे तो हमें मिलेगा लेमडा स्क्वायर एक्स स्क्वायर और यहाँ पर हमें मिलेगा lambda square into two x y. तो जो लेमडा स्क्वायर है उसे कॉमन लिया जा, जा सकता है और अंदर बचेगा x square plus two x y. तो ये हो गया एक होमोजीनियस फंक्शन जिसकी जो डिग्री है वो टू के बराबर। अब होमोजीनियस फंक्शन की जो खूबसूरती है वो समझिए। यहाँ पर हम कोई सा भी वेरिएबल x और y इसको कॉमन निकाल सकते हैं और कितनी पावर में निकाल सकते हैं जो इस फंक्शन की डिग्री है। जैसे कि मैं यहां पर x स्क्वायर निकाल दूं तो हमें मिलेगा one plus two y by x, और अगर मैं वाई स्क्वायर कॉमन निकाल दूं, मतलब डिग्री टू के बराबर है तो जितनी डिग्री की पावर है ना उसमें से कोई सा भी वेरिएबल एक्स स्क्वायर या वाई स्क्वायर, डिग्री टू है तो एक्स स्क्वायर या वाई स्क्वायर कॉमन निकाला जा सकता है। और वाई स्क्वायर जब हम कॉमन निकालेंगे तो हमें मिलेगा एक्स बाय वाई, यहां पर इसका square plus two x by y. मतलब एक्स स्क्वायर कॉमन निकाला तो अंदर जो फंक्शन है वो किसका बचा, वाई बाय एक्स का, और वाई स्क्वायर कॉमन निकाला तो अंदर जो फंक्शन है वो किसका बचा, एक्स बाय वाई का। और यही होमोजेनियस फंक्शन की खूबसूरती है जिसकी वजह से Homogeneous Differential Equation को सॉल्व करना बहुत आसान होता है।
अब बिना ये लैम्डा सब्स्टिट्यूट करे कैसे चेक करा जाए कि फंक्शन होमोजीनियस है या नहीं, तो उसे भी आप सीख लीजिए। तो यहाँ पर एक फंक्शन लिया g of x y equals to x square minus y square upon two x y. अब यहाँ पर न्यूमरेटर को देखें, न्यूमरेटर में जो एलिमेंट्स है, जो भी टर्म्स है, एलिमेंट नहीं, जो भी टर्म है उसकी डिग्री सेम होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर एक्स स्क्वायर है उसकी डिग्री टू है, वाई स्क्वायर है उसकी डिग्री क्या है टू। नीचे डिनोमिनेटर में भी जो सारे एलिमेंट्स है ना, उन सभी एलिमेंट्स की जो डिग्री है वो भी क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए। मतलब यहां तो अभी केवल एक ही एलिमेंट है टू एक्स वाई, तो यहां पर एक्स की डिग्री वन, वाई की डिग्री वन, तो जो नेट डिग्री है वो क्या हो जाएगी टू के बराबर। अब अगर यहां पर two x y plus x होता, suppose two x y plus x होता, तो न्यूमरेटर में तो दोनों एलिमेंट्स जो है टर्म्स उनकी डिग्री टू है, डिनोमिनेटर में देखें तो ये टू एक्स वाई इसकी डिग्री टू हो गई और ये जो एक्स है इसकी डिग्री क्या हो गई वन हो गई, तो ये अब होमोजीनियस फंक्शन नहीं होगा। पर अगर यहां पर एक्स स्क्वायर होगा तो ये क्या हो जाएगा, होमोजीनियस फंक्शन हो जाएगा। न्यूमरेटर के जो सारी टर्म उनकी डिग्री सेम होनी चाहिए और डिनोमिनेटर में जो सारी टर्म है उनकी डिग्री भी क्या होनी चाहिए सेम, तभी जो फंक्शन है वो क्या कहलाएगा होमोजीनियस फंक्शन, अदरवाइज वो होमोजीनियस फंक्शन नहीं कहलाएगा। जैसे अभी के लिए ये क्या हो गया, एक होमोजीनियस फंक्शन हो गया, और उसके पहले जब यहां पर x लिखा हुआ था तो वो होमोजीनियस फंक्शन नहीं होगा। तो ये तो पूरी कहानी हो गई होमोजीनियस फंक्शन के ऊपर। अब एक प्रॉब्लम लेकर Homogeneous Differential Equation को सॉल्व करना सीखेंगे। तो ये differential equation है dy by d x equals to minus of x y plus y square upon x square. अब ये देख लीजिए, ये जो पूरा फंक्शन है ना वो क्या है, एक होमोजीनियस फंक्शन है। अभी मैंने आपको चेक करना सिखाया, होमोजीनियस फंक्शन है तो इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। जब भी फंक्शन होमोजीनियस है तो आपको क्या करना है, y जो है ना इसको पुट करना है vx के बराबर, y को पुट करना है vx के बराबर, और dy by dx की वैल्यू हम निकालेंगे। ये जो ऊपर वाली इक्वेशन है ना उसी को x के रिस्पेक्ट में क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। तो यहां से हमें dy by dx की वैल्यू मिल जाएगी। यहां ऊपर सॉल्व कर देता हूं, dy by dx ये बराबर होगा v plus x dv by dx के। यहां पर प्रोडक्ट रूल अप्लाई करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा। तो y की जगह क्या पुट करना है, vx, और dy by dx की जगह v plus x dv by dx, ये दोनों आप याद कर लीजिए। तो पुट कर देते हैं हम, dy by dx की जगह क्या आएगा, v plus x dv by dx equals to minus y की जगह vx, तो यहां हमें मिलेगा v x square plus v square x square upon x square, ये हमें मिलेगा। अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में से क्या कॉमन लिया जा सकता है, एक्स स्क्वायर को कॉमन लिया जा सकता है। So v plus x d v by d x, numerator से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया तो अंदर बचेगा v plus we square और डिनोमिनेटर में बचेगा एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर ये क्या हो गया, कैंसल, तो हमें मिलेगा v plus x d v by d x equals to minus v minus v square. ये दोनों सब्स्टिट्यूशन करने के बाद होमोजीनियस इक्वेशन जो है ना वो variable separable फॉर्म में आ जाती है, ये इंपॉर्टेंस है। तो यहां से हम x dv by d x इसे लिख सकते हैं minus two v minus v square, और अभी ये variable separable के फॉर्म में आ गया है, तो dv by minus of two v plus v square equals to d x by x. अब दोनों ही साइड हमें क्या करना है, Integration. तो लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा integration of d v by v square plus two v और लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा integration of d x by x. अब यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक है तो हमें यहाँ पर जो क्वाड्रेटिक वाले फॉर्मूले ना डिनोमिनेटर वाले वो यहाँ पर यूज करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं v में, तो हम एडिशन और सब्सट्रैक्शन कर देते हैं वन और माइनस वन का, और यहाँ राइट हैंड साइड में इंटीग्रेट करेंगे तो हमें मिलेगा log x plus c. So dv by क्या हो जाएगा ये v plus one का whole square minus one square equals to log x, और जो c है ना उसको हम log c ही लिख लेते हैं, काम आसान हो जाएगा थोड़ा, क्योंकि c कांस्टेंट है तो log की कोई ऐसी वैल्यू जो c के बराबर वो भी हमें मिल जाएगी। तो जो कांस्टेंट है ना अगर यहाँ log में चल रहा है तो आप कांस्टेंट को क्या ले ले log c, तो यहाँ पर भी क्या कर लेते हैं अपन log c ही कर लेते हैं। अब यहाँ पर Integration का डायरेक्ट फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं, one by x plus b square minus a square, ये बराबर होता है वन बाय टू है log of x plus b minus a upon, ये मॉड के अंदर लेना है x plus b plus a plus c. तो ये ये फॉर्मूला हमें यूज करना है। कंपेयर करके हम ऊपर वाले Integration की वैल्यू लिखें तो हमें हमें मिलेगा minus one by two into one, और यहाँ पर मिलेगा log of mod of v plus one minus one upon v plus one plus one, और यहाँ log a plus log b वाली प्रॉपर्टी यूज में आ जाएगी, तो इसे लिख देंगे log of x c।
तो अभी मुझे क्या स्पेस की ज़रूरत है, तो मैं इतना पार्ट जो है वो रब कर रहा हूँ, इतना पार्ट। अब यहाँ क्वेश्चन में ना हमें एक कंडीशन गिवन है, हमें उस कंडीशन पे इसका सॉल्यूशन निकालना है। जब x बराबर हो वन के तो y की भी वैल्यू क्या हो वन के बराबर। इस कंडीशन पे differential equation का सॉल्यूशन निकालना है ना, ये थोड़ा सा मिस कर दिया था, तो ये वैसे भी एंड में यूज आएगा तो एंड में इसको देखेंगे। तो यहाँ पर आ जाए हमारा हमारा यहाँ तक हमने इसको सॉल्व कर लिया था। अब यहाँ हम इसे ऐसा लिख दें one by two log of mod of v by v plus two equals to log x c. अब यहाँ पर चल के हम क्या करेंगे, v की वैल्यू पुट कर देंगे एंड में। तो v किसके बराबर है, y by x के, वो अब हमें यहाँ पर पुट कर देना है। और माइनस टू यहाँ से इधर भेज दें तो log ऑफ v की जगह y by x put कर रहा हूं मैं, और इसका mod equals to minus two log of x c. So यहाँ अंदर इसको थोड़ा सा सॉल्व करें, सो लॉग ऑफ हमें मिलेगा y by y plus two x और इसका मॉड ये बराबर हो जाएगा लॉग ऑफ एक्स सी इसकी पावर माइनस टू के। So log of mod of y by y plus two x equals to log of one by x square c square. तो यहाँ अगर ये दोनों right hand side left hand side के बराबर है तो इनकी जो अंदर की जो क्वांटिटी है वो भी क्या होनी चाहिए, इक्वल। मतलब कि mod of y by y plus two x ये बराबर होना चाहिए one by x square c square. अब ये जनरलाइज्ड सॉल्यूशन आ गया है इस differential equation का। अब हमें क्वेश्चन में दो वैल्यू गिवन है कि x इक्वल्स टू वन पे y की वैल्यू क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। तो इससे हम c की वैल्यू निकालेंगे और इस differential equation का पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालेंगे। ये क्या आया है, जनरल सॉल्यूशन। तो पर्टिकुलर सॉल्यूशन के लिए x इक्वल्स टू वन पर y किसके बराबर होना चाहिए, वन के। ये हम पुट कर दें तो हमें मिलेगा one by one plus two, इसका मॉड बराबर वन बाय सी स्क्वायर के। तो यहाँ से सी स्क्वायर की जो वैल्यू है वो बराबर हो जाएगी वन बाय थ्री के। वन बाय थ्री होगा, वन बाय थ्री का मॉड वन बाय थ्री होगा।
ठीक है, अभी भी जो सॉल्यूशन है वो कंप्लीट नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर आके गलती करते हैं, यहाँ पर आके वो सी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे one by c square three और लिख देंगे कि ये हो गया इसका सॉल्यूशन, पर यहाँ पर भी इसका जो सॉल्यूशन है वो एंड नहीं हुआ। ठीक है, तो ये अब मैं इतना पार्ट रब करने जा रहा हूँ। तो वन बाई सी स्क्वायर की वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट कर दें तो हमें मिलेगा mod of y by y plus two x equals to one by three x square. अब जब हम मॉड हटाते हैं, जब हम मॉड हटाएंगे तो बाहर क्या लिख देंगे, प्लस माइनस, मतलब हमें यहाँ पर दो सॉल्यूशन मिले हैं, एक प्लस साइन के साथ में और एक माइनस साइन के साथ में। तो इनको मैं अलग अलग लिख देता हूं। तो प्लस वाले के साथ में ऊपर वाला सॉल्यूशन हो जाएगा, माइनस वाले के साथ में नीचा वाला नीचे वाला सॉल्यूशन हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, ये जो वैल्यूज है ना x इक्वल्स टू वन पे y किसके बराबर होना चाहिए, वन के, वो इन दोनों इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करेंगे और चेक करेंगे कि एल एच एस और आर एच एस बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो पहली वाली इक्वेशन में x की जगह वन और y की जगह वन पुट करेंगे तो वन बाय थ्री बराबर वन बाय थ्री के आ रहा है। तो ये जो है ना वो क्या करेगा, सेटिस्फाई कर रहा है। तो ये सॉल्यूशन हो सकता है। नीचे वाले को भी चेक करें तो यहां पर देखिए minus one by three equals to one by three, ये जो है वो सॉल्यूशन में नहीं आ रहा है। तो ये इस differential equation का सॉल्यूशन नहीं होगा, ये जो इक्वेशन है वो हमारी differential equation का सॉल्यूशन होगा। अब इसको प्रॉपरली हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं। इतना पार्ट मैं रब करने जा रहा हूं। तो इस इक्वेशन को क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो three x y equals to y plus two x ये हमें मिलेगा। और फाइनली इसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, three x y minus y equals to two x, और y कॉमन ले लिया जाए तो two x upon three x minus one, ये इसका सॉल्यूशन हो गया। और यहाँ पर सॉल्यूशन लिखते टाइम एक चीज का ध्यान देना है कि वो वैल्यू हमें एक्सक्लूड करनी जिसके लिए डिनोमिनेटर क्या हो रहा है, जीरो। तो x जो है वो बराबर नहीं होना चाहिए किसके, वन बाय थ्री के। ये एडिशनल बात आप लिख देंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि जो फंक्शन है ना उसका डोमेन हमें साथ में लिख देना चाहिए। तो x equals to one by three के लिए ये फंक्शन डिफाइन नहीं होगा, ये फंक्शन वन बाय थ्री के अलावा और जो x की वैल्यू होगी उसके लिए डिफाइन रहेगा। तो ये इसका रिक्वायर्ड सॉल्यूशन हुआ। आ, कुछ गलतियां तो नहीं कर दी, हाँ एक गलती है, देखिए यहाँ पर लिखते लिखते हो गई, थ्री एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर भी थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, यहाँ पर भी थ्री एक्स स्क्वायर आएगा। तो यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर और यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर। तो एक्स की जो वैल्यू है वो plus minus one by root three, इसको थोड़ा अच्छे से लिखें, plus minus one by root three के बराबर नहीं होनी चाहिए। ये इसका पूरा रिक्वायर्ड सॉल्यूशन हो गया। तो इस पूरे टॉपिक में मैंने आपको होमोजीनियस फंक्शन समझाया, फिर differential equation को सॉल्व करना सिखाया, जनरलाइज सॉल्यूशन कैसे लिखते हैं वो बताया, पर्टिकुलर सॉल्यूशन कैसे लिखते हैं वो बताया, और बाद में जब पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो जो फंक्शन है उसको कैसे रिप्रेजेंट करना चाहिए वो भी मैंने आपको सिखाया। तो ये जो पूरा टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंस है इसकी आपके क्लास ट्वेल्थ में। ओके, चार से पांच नंबर का क्वेश्चन Homogeneous Differential Equation पे बेस्ड हर साल आता है। So I hope that this video will be helpful for you all. Video पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.